हेलो फ्रेंट्स मैं पूर्णम अपनी किचन में आपका स्वागत करती हूँ चलिए आज गोवी का पराठा बनाते हैं जो 10 मिनट में बन के तियार हो जाएगा और बिना पानी के और बहुत ही के पूबिक और अम नहीं एक बार आप बनाना चाहेंगे चल यह घूवी का पराठा बनाते हैं मैंने लिया और छोटा गोवी के बवर स्वाबाबर को इतना गोभी लिया है यह चार लोगों के लिए पराठा बना रहे हूं एक लिया है दो हरी मिर्च , एक इंच अध्रग का है, प्या प्याज यह लिया है, यह ओráसनल है, use करें दें अकरें और इसको हम ग्रेट करेंगे, ग्रेट करेंगे कदुकस से छोटे वाले से गोवी को, हम अच्छी तरह से धो के प्याज को और गोवी को दोनों को इससे ग्रेट करेंगे, बैने गोवी को ग्रेट कर लिया है और अनियन को ग्रेट कर लिया है, अनियन को इसमें गोवी में डाल नमक डालके 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे गोभी और अनियन पानी छोड़ दे तब दक हम मसाला रेडी कर लेते हैं हमारा गोभी और प्याज पानी छोड़े ये छोटा चमच है मेरे मसाले का इससे आधा चमच में गरम मसाला डाल रही हूं मिर्ची डाला है इसलिए मिर्ची कम Bush चोटा अधा चमच धनिया पाॉड़ डाल रही हूं आधा चोटा चमच चाट मसाला डाल रही हूं एक चमच ओटा चमच गुनवा जिया पाॉड़ डाल रही हूं चोटा चमच, यह हमारे मसाले है, नमक हम जब आटा लगाएंगे तब उसमें डालेंगे, और अजवाइन भी मैं अभी डाल दूगी, इसमें एक चमच अजवाइन है, आटा लगाने के लिए पहले मैं यह जो गोभी मैंने नमक डाल के रखा था, उसको पहले आड करूँगी उसी के अकॉडिंग आटा हम आट करेंगे, इसमें मैं धनिया पता भी डाल दे रही हूँ हमें, और ये लसन, गार्लिक और चिली जो मैंने प्रस किया था, वो भी डाल के इस तरह से मिक्स करके, अब मैं इसमें आटा आट करूँगी, पहले आप थोड़ा आटा एक कपी आ मिक्स कर लेंगे, इसमें मैं मसालय एड कर रही हूँ, नमक भी डाल दूगी अभी, पहले हमने गोभी में नमक डाला था, उसके अकॉडिंग नमक डालेंगे, आधा कप और आटा एक कर रही हूँ में, और इसको हाथों से, भी अनियोएग, पानी अभी नहीं एड करेंगे ऐसे पानी की जुरूत नहीं लगेगी, लेकिन लगे तो थोड़ा थोड़ा पानी हम एड़ करके डो बनाएंगे, इसका डो हम टाइट बनाएंगे, क्योंकि थोड़ी दिर बाद गो भी और पानी रिलेज करेगी अपना, तो हमें बेलने में इसका जो सपाती पराठा बनाने में एकदम मुस्किल ना हो, इसके लिए थोड़ा सा ठाइट डो बनाएंगे, यह देखिए मेरा मुझे पानी आड़ करने की जुरूत नहीं पड़ी है, मेरा डो लगबग त्यार हो गया है, इसको अब हाथों से हतेलियों से थोड़ा मलेंगे, यह देखिए मेरा डो बनके त्यार हो गया है, मैंने इसमें कोई ओयल वगेरा नहीं अड़ किया है, अब मैं इसका पराठे बनाऊंगी तुरंथी, चलिए पराठे बनाते हैं, मैंने काया सॉन कर दिया है, तबा गरम हो रहा है, आटा लगाएंगे लोई में, सिंपल जैसे हम रोटी बेलते हैं, वैसी बेल के बनाएंगे पराठे, बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये पराठे, ठाटी में, बहुत खाने का मन करता हैं गुवी का पराठे, इसको मीडियम फ्लेम पे ही बनाएंगे, क्योंकि हमने इसमें हरी सबजिया ही डाली है, पका के नहीं डाली है, इसलिए और मैं एक चमच ओयल डाल रही हूँ, आप गी, बटर जिसमें बनाना चाहें, बना सकते हैं, लेकिन मैं आज सिंपल फ्राइवल में बना रही हूँ, वेजिटेवल ओयल में, झाल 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 झाल झाल